पंजाब दी मान सरकार दे वलों शुरू कीतियां गईयां खेड़ा वतन पंजाब दियां दा दूजा सीजन आज शुरू होवेगा। इना खेड़ा दा उदकाटनी समागम बठेंडा देशी इद पगत सिंग खेड स्टेडियम देविच शाम नू चार वजे होवेगा। पास्ट वेच सारी जिलांदे खेडारी हिस्सा लेंगे ते खेडारियां वलों उच्ची सुची खेड़ पावनानाल खेड़ दन दी सौंच चुक्की जावेगी। पंजाब दे खेड मांतरी गुर्मीत सिंग मीथियर पाईक नयाजी चौंक ते मशाल मार्च दा स्वागत करनगे। इना खेड़ां दे वेच सात क्रोड रपए दी इनामी राशी रखी गई है। पैंती खेड़ां दे ले आठ ओमर वरगां दे विच मुकाबले होंगे। आफत राहत पंडा विचो दिपते जांदी परवान की दे दती हैं। इस फैसले नार पंजाब सरकार दिली चो ने दी मुडले पड़ा ते नुकसानी फसल दा मुआवजा दें दारा पद्रा हो गया। पंजाब सरकार देले ये दोगदा ते डिक्का बनेया होया सी के आफत राहत फंडा चो किसाना नूचो निदी लौई मौके हडा ना नुकसानी फसल दा मुआवजा के में दित्ता जावेते हुन केंदर दी इजासत तो बाद पंजाब सरकार चो निदी लागत खर्चे वजो ठाट सोर पये प्रती एकडेह साबनाल मुआवजा दे सकूगी दरसल केंदर सरकार वलो कौमी आफत प्रबंदन फंडा दे नर्द आरत नुकसान दा मुआवजा नहीं दित्ता जान्दा क्योंकि लौई दे पड़ाते हुए नुकसान नू पूरी फसल वजो नहीं विचार सरकार पामें लागत खर्चे वजो ठाट सोर पये प्रती एकडेह साबनाल किसाना नू मुआवजा दे हुगी जदके पंजाब खेतिवडी युनिवस्टी लुदे आना दे मताबिक हडा कारन चो निदी लुआई आते करीब ठात तर सोर पये प्रती एकड़ दे लागत खर ची आए ने यानि के खर्चा जिनना होया है नुकसान हो गया उद्धू बाद उस तो बाद सरकार जिडा मुआवजा देवे की उहो खर्चे तो कट है ते पंजाब सरकार उना सारे किसाना नू फसरी मुआवजा देवगी जिनना दे चो ने दी फसल जुलाई दे विच्छ ची वजो ठाट सोर पई प्रती एकड़ा मुआवजा दित्ता जा रहे है जादके पहलना पकणती आई फसल दे नुकसान दा मुआवजा ही दितता जान दार है मान सरकार दे वलनों पंजाब चे ग्राम पंचायता नू चोना तो चार मीने पहला ही पांग करन दे मामले ते काल पंजाब ते हराना हाई कोड डे डिवीजिन बेंच ने पंजाब सरकार दे पंचायत विपाक तो ओ रिकॉर्ड तल्ब कीता जिस दे अधार ते पंचायता पांग करन दा फैसला ले आ गया इस मामले दी अगले सुनवाई जस्टिस राज मोहन सिंग ते जस्टिस हर्पे सिंग बराड़ दी अदालत दे वेच अज फेर होएगी ते आज दी सुनवाई दे वेच सरकार दे वलों मुकमंतरी पगवंतमान वलों पंचायता नू लंगी दासरगास्त नू पंजाब दियां पंचायती संस्थावा नू पांग करके दो पड़ावां दे वेचे सीम ने चोणा क्रौन दा एलान कीता सी इस तो बाद बलविंदर सिंग ते होर्ना ने पंजाब सरकार दे स्वैसले नू हाई कोड दे विच चुनौती दिती सी जिस्ते एस तुनवाई चाल रही है काल दी सुनवाई चै आदालत ने सरकार नू पूछे आगे पंचायता नू समय तो पहला पांग कीते जान पिच्चे की लोग थे चान जिड़ा तुसी पंचायता पांग कारण देती आने ते suiv सवाल दा जवाब देन ले सरकार ने अदालत तो समा मंगया है दुझे वासे पटीशनेरा ने वकीला ने अदालत वीच दलील दिती के पंचैता नू समय तो पहला पांग करन पिछे कोई लोख हित नहीं है जहा करना कुदरती न्या दे वरुद है ते गैर कनूनी है कोटकपूरा गोडी कांड दिनाल जुडी वड़ी खबर है कि पड़ताल कर रही सिट ने कल फ्रीद कोड़ी इलाका मजिस्ट्रेट अजेपाल सिंधी अदालत वीच पची सो दो पन्या दा तीजा चलान पेश कर देता है यानि के मुल्जम जड़े ने उस सारे तकरीबन वड सार्शीर दे वेच सुभीर सिंग बादल सावका डीजीपी सुमेथ सैनी ते आईजी परम राज सिंग उम्रा नंगल खिलाफ चोविस्तो च्याली पन्याते दस्तावेजी सबूत अते चपंजा पन्याते फ्रेंसिक माहरा दियां रिपोर्टा कटना स्तान दे नक्षे, कट ना दियां वीडियोस ते फोटों हां शामल ने, अदालत ने इस चलान दी सुनवाई दो स्तंबर तै किती है, ते सारे मुल्समानों अदालत विच पेश होन दे हुकम दते ने, ते इससे दिन ही कोटपुरा गोली कान दे दुज्जे दो चलान भी सुनवाई ली रखी गए कि एस चार्ठशीट दे विच मुल्समान दी गिंती विच भी कोई वादा नहीं होया ते नाहीं दोशा मीच कोई वाद काट है, एदे विच सिर्फ ते सिर्फ साफ का मुकमंतरी पर कासिंग बादल दे दे हां तो बाद उनना दा नाम चलान चो बाहर कड़ के, उन नवे सि खबर हेमकुंट साहिब दी यात्रा दिनाल जोड़ी हुई है वी मैई नो अरंब होई यात्रा दे किवार 11 अक्तूबर नो बंद हो जानगे उत्राखान दे विचो लगपग 15 फोट दी उचाईत स्थित गुर्द्वरा स्री हेमकुंट साहिब दे दर्शना दे ले हर साल बंद पैरे एक वजे अर्दास्तो बाद गुरुकार्दे किवार्ड आम संग दे ले बांद कार्दते जानगे ते यात्रा दी स्मापती हो जावेगी वी मैई तो शुरू हुई इस यात्रा दे वेच हुण तक दो लगपतो वद संगता दर्शन कर चुकियाने जोदो यात पंजाब दे बुखमंतरी पगवंतमान ने एलान कीता है कि जलंदर दे आदमपूर हवाई अड़े तो करेल्लू उडाना छेती शुरू होन गिया मोखमंतरी ने काल चंडिगर दे वेच अपने दफ्तर च सिवल एविएशन विपाग दी मीटिंग दी परदानगी कीती अदे आदमपूर हलवारा बठिंडा ते पठान कोट हवाई अड़े अड़े काम दी समिख्या कीती ते के हां के इना हवाई अड़ें दी शुरू आतनार पंजाब दे लोकानों विश्व पार देलेई सिद्धी एर कनेक्टिवेटी मिलेगी क्योंकि परशासन ने पहला ही यात्रा दी नहीं बलके जाल अभिशेक दी इजाज़त देती सी शोबा यात्रा कड़न दी इजाज़त देन तो इनकार कर दिता सी हर्यान दे मुखमंत्री मनोहरलाल खटर ने भी कहा सी के मंदरां दे विच जाके जालबशे कीता जा सकता है पर पिछले दिनी कत्ती जुलाई नू जो कुछ भी होया उसनाल लोकां दा वड़ा नुकसान होया है तियसी इस ज्यात्रा दी इजाज़त नहीं दे सकते ते परशासन दे अलर्ट करके कल हर्याना दे नू दे वेच कोई भी आंसुखामी कटना वाप्रन तो बचा रहा सुखी सांधी पूरा दिन लंग गया सक्त स्रख्या परबंदा दे करके परशासन संभावित फिर कुहिं सा रोकन दे वेच सफल रहा हाला के इस दरम्यानिक माडी खबर भी आई है के बढ़काली चौंक दे वेच स्रख्या ड्यूटी ते तनात सब इंस्पेक्टर हाकमो दीन दी दिल्दा दौरा पैंड कारन मौत हो गई उमर महज संताली साल से सुपा में वेच्पी समेत होर हिंदू जथी बंदियां ने शोबा यात्रा कड़न दी त्यारी ता पूरी कीती सी होर ना सूबयां तो यात्रा वीच शामिल होन दे लेई लोक भी पहुंचे पर इनान गुरुग्राम दे वेच पोलिस ने रोक देता हिंदू जथे बंदियां दे कुछ आगवानों करां दे वेच नजर बंद कीते जान दियां खबरां भी मिलियां हरियान दे ADG Law and Order ममता सिंग ने दस्या के नूद वेच महौल बिलकुल ठीक है नाक के बंदी कीती हुई है ता जो कोई महौल खराब ना होवे त्योना यवी जानकरी दिती के जालब शेक हरेक सौंबार तो हो रहे हैं कल भी तड़के साढ़े जारवजे शुरू हुआ वस फार्क एनासी के सिर्फ स्थानिक लोकानों ही नूद वेच जालब शेक करंदी इजाजत दिती गई जलाब शेक तो मंदिर में हर सौंबार को हो रहा है पिछले सौंबार को भी हुआ था उससे पहले भी हुआ था राज भी हो रहा है साढ़े चार बजे से जलाब शेक तो रेगुलर चल रहा है जलाब शेक तो कभी रुका ही नहीं है चल रहा है बस फरक इतना है कि हमने जला इसो लोग तो जलाभी शेक कर चुके थे तो जलाभी शेक तो रैगुलर चल रहा है उसके लिए को अलग से पर्मिशन कर दोगाए गई एथो तक के मीडिया दे वानना नो भी गुरुग्राम दे वेची रोक देता गया कुछ हिंदू जथे बंदियां दे लीडर अयुद्या तो भी पहुंचे सान उनाने बठेरा परशासन नो कहा के हो अयुद्या दी मिट्टी अते ओथों दी नदी दा पाणी लेके आयने पर उनानो पुरिसने किसे भी कीमत दाखल नहीं होन देता विरोध वजों अचारिया टोल बूस्ते ही पो खड़ताल ती बैठ गे हाला के मंगरो 15 साधुआ ते कुछ हिंदू जथे बंदियां दी प्रतिन दानू नलहार दे शिव मंदर विच जाके जाले विशे करंदी इजाजत दित्ती गे जिलदे विच तकरीबन बजार वी बंद रहे क्योंके दफा चुताली लागू गिती गई सी इंटरनेट ते पूरण पबंदी सी राद तक इंटरनेट ते रोक लाई गई सी नूदे वेच जिते दाखल होन वाले राहा ते नीम फौजी बलांदे नारस रख्या आमला ते नाथ सी हो थे ही हर्याना पुलिस दे कुल उन्नी सु जवान पूरे श्यार दे विच मा जूद सान कई थामा ते बौपार्ती बैरिकेडिंग ताक कीती गे ड्रोना नार इलाके दी निग्रानी कीती गे समवेधनशील थामाते दंगा रोको वीकल वी तैनात रहे काल सारे विद्यक अधारे ते बैंक वी नूदे वेच बान रहे सो नूदे वेच काल दा दिन अमन अमान दे नार निपड़ गया श्रोमनी गुर्दवरा प्रबंदक कमेटी ने एक नवी यौन वाली फिल्म यारियां टू दे विच फिल्माएगे एक गीत विच एक अदाकारवलों सिखा दे ककार किरपान नो इतरायोग तांगनाल पैन ने जान दे इतरास परगटाया है इस फिल्म दे एक गीत दे विच इतरायोग सीन शामिल है ते एज़ीपीसी परदान एडवोकेट हरजंदर सिंग तामीने के है कि सिखक कारणा अपमान बरदाश्त नहीं किता जाएगा एज़ीपीसी ने फिल्म दे प्रोड्यूसर ते डिरेक्टर नो के है कि इस विडियो नो जनतक मंच तो तुरंत हटाया जावे फिल्म दा निर्देशन रादिका राओ ते विने सपरूदे वलों कीता गया एज़ीपीसी परदान ने चितावनी दिती है कि जे इस विडियो नो जनतक मंच तो ना हटाया गया तो एज़ीपीसी कानूनी कारवाई करेगी श्रीय कालताक साहब दे जथेदार गयनी रगभी ईर्सिंग ने वी सज़ीपीसीनू के है कि सिखक कारांदी बेदभी करनली जिमेवार व्यक्ती खिलाफ कारनों नी कारवाई कीती जावे तांजों को वेक्च कोई हो जहा ना करे बठिंडा तो एक वड़ी खबर है जित्थे स्थानक तो बियाना बस्ती दे वेचे नशा तसकरां ते चापपा मारन गई CIA 2 बठिंडा दे पुलिस टीम ते मुल्जमा ने हमलाई कार देता जैनके नशा तसकरां ने बठिंडे चे पुलिस ते हमला कीता जिसते वेचे दो पुलिस मुलाजम जख मी होगे हासबताल चे जेरे इलाज ने एक अटना ओदो वापरी जो बस्ती निड़े एक वांत इस वार कुछ व्यक्तियानू पुलिस ने पुछ पड़ ताल नहीं रोकिया दो बात रांदे वेचे बहस हो गई इस तो बाद मुल्जमा ने अपने होर साथियानू बलाके पुलिस टीम ते ही हमला कार देता सिवल लाइन थाने दे वेचे जणे खिलाफे रादा कतल दे दोशेट केस तरज किता गया दो औरता सने तन जणे नूं गिर्फतार भी कर लिया